अगर आपने हमारा अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो पली चैनल सब्सक्राइब करें और बैल आइकन पर कलिक करें गहनों से बनाए सेहत प्राचिन समय में औरतें बहुत सारे गहने पहनती थी लेकिन अब इस मोडर्न जमाने में लेडिज कभी कबार किसी साधिया फंक्शन आदी में ही गहने पहनती हैं गहने पहनने से हमारे सरीर की नसों पर बहुत ही गहरा असर पड़ता है जिससे बहुत सी बिमारियों को होने से पहले ही रोका जा सकता है तो आईए आज हम आपको गहने पहनने के कुछ ऐसे लाब बताएंगे जिनसे आप कई बिमारियों को होने से पहले ही रोक सकते हैं गहने पहन कर कैसे करे बिमारियों को दूर चुग्टि के फाइदे विज्ञान के अनुसार चुग्टि पहनने से श्रीर के निचले बाग की मासपेशियों को मजबूत करके बलड सर्कुलेशन को सही किया जा सकता है पैरों में चुग्टियों के पहनने से ऐसी नस दबती है जिसका सीधा संबन दिमाग से होता है और उस नस पर दबाव पढ़ने से दिमाग सही से काम करता है चुडिया पहनने के फाइदे चुडिया पहनने से उसकी आवाद से नेगेटिव एनरजी दूर होती है बलड सर्कुलेशन सही से काम करता है जिससे हार्ट की विमारिया नहीं होती चुडियों के पहनने से अलर्टनेस पैदा होती है सोने के गहने शरीर को गर्मी देते हैं और निचले हिस्चों में चांदी के गहने पहने जाते हैं जो शरीर को ठंडग देते हैं ऐसे गयने पहनने से श्रीर काताप मान सही रहता है, जिससे सारीरिक और मानसिक स्थिती सही रहती है। राजस्तानी ओरते कोहनी से उपर बाजूओं में बाजूबंद और कड़े पहनती हैं, जिससे उनके मासिक दरमचकर पर अच्छा असर पड़ता है, जिससे कोई बिमारी नहीं हो पाती पायल पहनने के फायदे, पैरों में चांदी की पायल पहनने से जब पायल रगड़ खाती है तब चांदी पैरों के अंदर चली जाती है, जिससे हमारे सरीर की हड़ियां मजबूत होती है पायल पहनने से पैरों में एक्वा प्रेसर पॉइंट पर दबाव पड़ता है और टांगों और पेट का मुटापा नहीं बढ़ता तो इस तरह से आप अपने सरीर की कई बिमारीयों को सिरफ गहने पहन कर ही दूर कर सकती है इसलिए कुछ गहनों का परियोग तो आपको हर रोज करना ही चाहिए आसा है आपको हमारा ही वीडियो पसंद आया होगा ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए प्लेज हमारा चैनल जुरूर सब्सक्राइब करें और अधिक जानकारी के लिए आप हमारी वेबसाइट www.thehealthylifestyle.in पर भी विजिट कर सकते हैं तन्यवाद